दोस्तों, आज 18 जुलाई 2024 को बहुत बड़ी घटना सामने आ रही है कि चंडीगड से डिब्रूगड जा रही डिब्रूगड एक्सप्रेस गोंडा उत्तर प्रदेश के जिलाही रेलवे स्टेशन के पास पटरी से उतर गई शुरुवाती रिपोर्ट्स के मुताबिक एक दर्जन के करीब डिब्बे पटरी से एकाएक उतर गए इस दुरगटना में डिब्रूगड एक्सप्रेस के ऐसी कोच को सबसे अधिक नुकसान हुआ है जिस कारण यात्रियों में दहशत फैल गई ट्रेन के पटरी से उतरते ही यात्री डर के मारे शोर शराबा करने लगे और ट्रेन के रुकते ही बाहर निकलने की कोशिश करने लगे गोंडा से आपात कालीन बचाव दल को सहायता के लिए घटना स्थल पर भेजा गया है आपको बता दें कि ट्रेन संख्या 15904 डिब्रुगड एक्स्प्रेस चंडीगड से डिब्रुगड के लिए अपने नियमित मार्क पर चल रही थी तभी पिकोरा के पास गोंडा और जिलाही के बीच पटरी से उतरने की घटना हुई घायलों या हताहतों की संख्या के बारे में अभी तक पुष्टी नहीं हुई है बताया जा रहा है कि दुरघटना में चार ऐसी कोच शामिल थे रेलवे अधिकारियों के अनुसार यह दुरघटना स्थानिय समय अनुसार अपराहन लगभग 25 बजे घटी प्रभावित लोगों की सहायता के लिए राहत आयुक्त कार्याले द्वारा हेल्प लाइन नंबर जारी किये गए है भारतीय लेलवे ने भी राहत अभियान शुरू कर दिया है तथा मेडिकल वैन को तुरंत घटना स्थल पर भेज दिया गया है